नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, देखिए मैं बात करूंगा PCS 2021 की मेरिट में क्यों कम जा रही है, कम मेरिट। इसमें जितने भी फैक्ट हैं आप सभी लोग के सामने रख दूंगा। साथ ही में इसकी जो आंसर की है और इसमें जो आपत्ति देनी है, कौन-कौन से क्वेश्चन में लगने वाली है, क्या है, इसके लिए भी मैं अलग से आप सभी लोग की एक वीडियो दूंगा। कुछ क्वेश्चन है जिसमें आपत्ति लगनी ही है और उसका बेनिफिट भी आप सभी लोगों को मिलेगा। तो मैं आपसे शुरू करता हूँ सारी चीज़ों को क्लियर करके कि किसमें क्या होने वाला है, क्यों जा रही है कम मेरिट, कितनी सीट है, क्या है संख्या, कैसे क्या होगा, सारी चीज़ों को मैं बात करना चाहूँगा। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस कर लूँ, जो सीट है वो 580 प्लस है, ऑफिशियल सीट है। अनऑफिशियल सीटों की अगर संख्या की बात करें 850 हैं, लेकिन इसमें एनटी की जो नायब तहसीलदार की सीट है वो तकरीबन 150 के आसपास की, उन सीटों में से सीट अभी ऐड नहीं हुई है। जो 2014 और 15 के जो ऐसे लोग थे उनका प्रमोशन हो गया है, वही सीटों की संख्या इसमें ऐड होनी है। यह ऑफिशियली सिर्फ 580 सीट है। अगर उस पर मेरिट की बात करेंगे तो मेरिट आप सभी लोग की, अ, थोड़ी सी ज़्यादा रह सकती है, 85 प्लस रह सकती है। लेकिन हमारी जो सीटों का अनुमान है, जो सूत्रों से जो खबर है, वो जानकारी और होगा भी ये चीज़, 850 सीट पर ही मेरिट की हम बात करेंगे, 850 प्लस सीट पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए सीधे सीधे बिना किसी इधर उधर की बात करें, हम आपसे डायरेक्ट वीडियो के विषय मतलब जो संबंधित है PCS 2021, इसीलिए हम बात कर लेते हैं। Cut off देखिए, जनरल और ओबीसी का जो Cut Off है वो देखिए 82 से 85 क्वेश्चन तक रहने वाला है। साथ में ईडब्ल्यूएस की जो सीट है उसके लिए अगर बात कर लें तो वो उन्यासी से इक्यासी क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ, नंबर की नहीं, क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ, उन्यासी से इक्यासी क्वेश्चन। गर्ल्स एससी के लिए जो बात करूँ मैं वो 77 से 80 क्वेश्चन के आसपास जा सकता है। एसटी की बात करूँ तो वो 71 से 75 क्वेश्चन के आसपास जा सकता है। स्पेशल सीट यानी जीआईसी, अ, अन्य के लिए वो 60 और 65 क्वेश्चन जाने की संभावना है। मैं 850 प्लस सीटों की बात कर रहा हूँ जो भविष्य में बढ़ने की उम्मीद है, अन्यथा अभी ऑफिशियली देखेंगे तो मात्र सिर्फ 580 सीटें हैं। और आपको बता दूं, चैनल की तरफ से सारी चीज़ें एकदम नीट एंड क्लीन बताई जाती हैं। आगे भविष्य में जो भी चीज़ें होने वाली रहती हैं, जो हमारे सोर्स हैं, जो सूत्र से हमें जानकारी मिलती है, वो हमेशा सही निकली है, निकलती भी रही है। आप वीडियो की हिस्ट्री में जा कर के जो भी नए चैनल पे आ रहे हो देख सकते हैं, जो पुराने हैं वो अच्छे से जानते हैं। अब देखिए हम बात करेंगे, अभी मात्र 580 सीट है, जिनमें सामान्य एग्जीक्यूटिव के 273 प्लस और 300 प्लस हैं, जिसमें जीआईसी व अन्य स्पेशल सीट हैं। मेरिट कम जाने के जो कारण है उसकी अगर हम बात कर लें तो 13 गुना से 15 गुना किया जाना जो अभी हुआ है। साथ ही में अभी सीट 273 लेकिन भविष्य में 450 प्लस।
ठीक है, तो मैं सामान्य वाली बात कर रहा हूँ। पेपर मॉडरेट से हाई लेवल में रहा है इस बार। हाई लेवल का मतलब सिर्फ मैं ये कहना चाह रहा हूँ, सुबह भी बताया था, अभी भी बता रहा हूँ, हाई लेवल का मतलब ये था कि क्वेश्चन जो आए थे उसके क्वेश्चन ही काफ़ी लोगों ने नहीं सुने थे और ना ही उसके ऑप्शन सुने हुए थे, इसीलिए किसी की हिम्मत नहीं पड़ी किसी भी ऑप्शन पे टिक किया जाए, मतलब रिस्क लेने वाली बात भी नहीं थी। सबसे बड़ी बात, छियालीस परसेंट अभ्यर्थियों ने पेपर छोड़ दिया है। जो आंकड़ा काफ़ी लोग बता रहे हैं कि आधे से ज़्यादा लोगों ने पेपर दिया, लेकिन नहीं, छियालीस परसेंट लोगों ने पेपर छोड़ दिया है। अब हम बात, बात करेंगे, देखिए 2020 का जो मेरिट था वो भी कुछ इसी से मिलता जुलता था। साथ में अधिकांश अभ्यर्थी की जो सबसे बड़ी चीज़ है इस एग्ज़ाम के लिए, जो आप सभी लोगों को मेरिट कम जाने वाली चीज़ है, जिसको मैं लास्ट में ही बताना चाह रहा था, वो चीज़ है सी सैट में काफ़ी लोग फेल हैं। मैं आपको सुबह की वीडियो में भी बताया था, मैं अब भी बता रहा हूँ, सी सैट में काफ़ी लोग फेल होंगे। और आ, मैं भाई ऐसी मेरी दुआ है कि सब पास हों, लेकिन मैं जिस हिसाब से पेपर हुआ सारी चीज़ें उस हिसाब से हम आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं। अब हम बात कर लें, देखिए उत्तर प्रदेश क्वेश्चन और पेपर के बदले स्वरूप ने अखिल भारतीय के जो पेपर का जो स्तर है उसको कम कर दिया है, ठीक है। और यही सारी चीज़ें कारण रही, जिसमें सबसे बड़ा कारण आप सभी लोगों का अभ्यर्थियों का पेपर छोड़ना, प्लस सीटों का बढ़ना, प्लस सी सैट में अभ्यर्थियों की सबसे बड़ा कारण फेल होना। तो जो मेरिट है वो आकलन यही है बयासी से पचासी, और एग्जैक्ट अभी धीरे धीरे करके ये भी मेरिट क्लियर हो जाएगी कि एग्जैक्ट है क्या, बयासी है, तिरासी है या चौरासी है या पचासी, इस पर भी क्लियरिटी बन जाएगी बिल्कुल नीट एंड क्लीन तरीके से। बस चैनल पे जुड़े रहें, जो भी चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि एक भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो भी आयोग की तरफ से आए और जो सूत्रों से आप सभी लोगों के लिए सॉलिड अपडेट मिले वो कोई भी वीडियो मिस ना होने पाए आपसे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और अपनी भी कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।